नमस्कार, मध्य प्रदेश की सत्ता, संगठन, सियासत और प्रशासनिक गलियारों की कई छिपी हुई खबरों को लेकर एक बार फिर आपका दोस्त आशुतोष हाजिर हो चुका है और हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद हैं मध्य प्रदेश के वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विश्लेषक और अग्निबाण अखबार के संपादक और सुनी सुनाई कॉलम के लेखक श्री रविंद्र जैन जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर। सर, आपने अपने कॉलम में सबसे पहले जो हेडिंग दी है वो है भागवत से सहमत मुस्लिम अफसर।
देखिए आशुतोष जी, ये बड़ा इंटरेस्टिंग मामला था, इसलिए मैंने इसको लिया है। मुझे नहीं लिखना चाहिए कि मुस्लिम अफसर अफसर तो अफसर होता है, वो ना हिंदू होता है ना मुसलमान होता है, लेकिन मुद्दा ऐसा था इसलिए मुझे ये लिखना पड़ा। नियाज खान मध्य प्रदेश राज्य प्रशासनिक सेवा के वरिष्ठतम अधिकारी हैं, जिनकी कल ही डीपीसी हुई है आईएएस के लिए, वो अब आईएएस बनने वाले हैं, बहुत जल्दी उनके आदेश हो जाएंगे। उन्होंने मोहन भागवत की एक खबर को ट्वीट करते हुए और लिखा है कि हिंदुस्तान में जितने भी मुस्लिम हैं वो बाहर से नहीं आए हैं, यहीं से कन्वर्ट हुए हैं। ये पहली बार किसी बड़े एक जिम्मेदार मुस्लिम व्यक्ति ने इस बात को स्वीकार किया है भागवत की, कि यहाँ जितने भी मुस्लिम हैं जब ज़्यादातर हिंदू से वो कन्वर्ट हुए हैं। और उन्होंने एक बात और कही है कि इस बात का प्रमाण है, नियाज खान साहब ने एक बात और कही है कि हम यहीं से कन्वर्टेड हैं। इस बात का एक और प्रमाण यह है कि अरब के जितने मुस्लिम जिस तरह के हिंसक हैं उतने हिंसक हिंदुस्तान के मुस्लिम नहीं हैं। मतलब वो ये तर्क ये दे रहे हैं कि हिंदुस्तान और अरब के मुसलमानों में जो अंतर है वो ये है कि वो ज़्यादा हिंसक है और हम लोग यहाँ हिंसक नहीं है, हम सहिष्णु हैं। मतलब हिंदुस्तान का जो मुसलमान है वो सहिष्णु है और हिंदुस्तान के बाहर का मुसलमान हिंसक है। इसलिए वो इस बात को दावा कर रहे हैं कि हिंदुस्तान में जितने भी मुसलमान हैं वो कहीं ना कहीं कन्वर्टेड है, परिवर्तित है। जी
जी बिल्कुल, ये वही सर आईएएस अधिकारी जिन्होंने कभी अंडरवर्ल्ड पर उपन्यास लिखने की भी अनुमति मांगी थी।
जी जी, इनके करीब छः सात उपन्यास हैं और अधिकांश उपन्यास ऐसे विषयों पर हैं जो कहीं ना कहीं कंट्रोवर्सी होती है। उनके उपन्यास जलाए जाते हैं, उनके फोटो जलाए जाते हैं, लेकिन वो डरते नहीं हैं। मैं एक बात और आपके दर्शकों को बता दूं कि नियाज खान एक ऐसे एकमात्र मेरे मेरे जानकारी के अधिकारी हैं जो नॉन वेजिटेरियन हैं पूरी तरह से, कभी कभी सॉरी वेजिटेरियन है, नॉन वेजिटेरियन नहीं है, कभी भी मांसाहार का उपयोग नहीं करते, वो बलि नहीं देते हैं, वो कई ऐसी चीज़ों को जो जो उनको लगता है कि उचित नहीं है उनका वो बिल्कुल भी, चाहे वो इस्लाम में मान्यता हो, लेकिन वो व्यक्तिगत तौर पर उसको स्वीकार नहीं करते। वो कहते हैं कि किसी भी जीव को मारना मैं उचित नहीं मानता, वो बलि नहीं करते हैं।
ये अक्सर कम देखने को मिलता है इस तरह से आईएएस अधिकारी खुलकर अपनी रिलीज बिलीफ्स को सामने रखें।
जी।
दूसरी जो हेडिंग है सबसे महत्वपूर्ण वो आपने दी है, संत और विधायक में फिर तनातनी।
हाँ, ये बहुत महत्वपूर्ण और खैर मध्य प्रदेश के मामले में इसलिए महत्वपूर्ण है कि रावतपुरा महाराज जो हैं वो इस समय राजनीतिक एक बहुत बड़ी एक कद बना चुके हैं। तमाम सारे, चाहे कांग्रेस के नेता हों, बीजेपी के नेता हों, अन्य दलों के नेता हों, मध्य प्रदेश के जज हों या कोई भी मतलब प्रशासनिक अधिकारी हों, रावतपुरा महाराज को वो बड़ी एक शक्तिपीठ के रूप में मानते हैं। लेकिन एक मात्र नेता हैं लाहर के विधायक डॉक्टर गोविंद सिंह। लंबे समय से उनका और रावतपुरा महाराज का लगातार विवाद चलता रहा। मैंने स्वयं आशुतोष जी वहाँ जाकर देखा था कि लगभग चार विधानसभा चुनाव में रावतपुरा सरकार धाम से ही गोविंद सिंह के खिलाफ प्रचार का तमाम सारा वो चलता था। लेकिन इन चार चुनाव में जब वो नहीं हरा पाए डॉक्टर गोविंद सिंह को, तो मैंने देखा कि बुंदेलखंड के एक आयोजन में इनकी दोस्ती हुई। कुछ लोगों ने बीच में पड़ के इन दोनों का समझौता कराया और पिछले दस साल से, आठ या दस साल से इनके बीच में कोई विवाद नहीं था। लेकिन अभी चार पाँच दिन पहले ही रावतपुरा धाम में जिस तरह भारतीय जनता पार्टी का प्रशिक्षण शिविर चल रहा है कार्यकर्ताओं का, और उस प्रशिक्षण शिविर का सारा खर्चा, ऐसा गोविंद सिंह जी का आरोप है, मेरा नहीं है कि वो महाराज स्वयं उठा रहे हैं। गोविंद सिंह का कहना है कि जब पंचायत चुनाव की आचार संहिता लगी है, ऐसे में किसी धार्मिक स्थान जिसको सब लोग मानते हैं वहाँ भारतीय जनता पार्टी का इस तरह का कार्यक्रम होना, ये आचार संहिता का उल्लंघन है ही है। महाराज और गोविंद सिंह के बीच में जो समझौता हुआ है, जो उनके बीच में समझौता चल रहा है, उसका भी कहीं ना कहीं उनको उल्लंघन दिख रहा है। इसलिए उन्होंने कल राज्य निर्वाचन आयोग की इस बात की शिकायत की है, न केवल भारतीय जनता पार्टी की बल्कि रावतपुरा महाराज की भी शिकायत की है कि वे आचार आचार संहिता का उल्लंघन कर रहे हैं। और मुझे लगता है कि यदि मामला नहीं निपटा तो एक बार फिर हम लाहौर में, भिंड में, मध्य प्रदेश में गोविंद सिंह और रावतपुरा के बीच टकराव की स्थिति फिर से देखेंगे।
अक्सर सर ये देखने में आता है कि जो बाबा होते हैं या धार्मिक जो संत होते हैं, उनका सियासी कहीं ना कहीं उनसे जुड़ाव हो ही जाता है और इस तरह के गतिरोध अक्सर सामने आते रहते हैं। हमने चुनावों में भी इस तरह की काफ़ी चीज़ें देखी हैं।
देखिए, बहुत मुश्किल होता है संतों को राजनीति से बचना, और बहुत कम संत हैं जो राजनीति से बचे हुए हैं, लेकिन असली संत वही हैं जो राजनीति से बचे हुए हैं। लेकिन जो संत राजनेताओं को लेने दरवाजे तक जाएं, राजनेताओं के लिए अपनी कुटिया से बाहर निकल जाएं, उनका वेलकम करें, उनके साथ फोटो खिंचवाएं, उनके आयोजन करें, मैं समझता हूं कि वो अपना कद बढ़ाने के लिए इस तरह का करते हैं, उन्हें मैं असली संत नहीं मानता हूं। लेकिन जो संत जहां हैं, जो अपनी साधना में लगे हुए हैं, राजनेता खुद उनका वेट करें, राजनेता खुद उनके आशीर्वाद लेने लेने जाएं, और चाहे राजनेता हो, प्रशासनिक अधिकारी हो, आम जनता हो, जिन्हें वो एक नज़र से देखें, वो असली संत है, ऐसा मैं मानता हूँ।
एक और अच्छी महत्वपूर्ण सर रोचक जानकारी आप दे रहे हैं कि एक परिवार तीन दलों से तीन विधायक।
ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। आ, अभी तक मध्य प्रदेश की राजनीति में ये माना जाता था कि ग्वालियर महल एकमात्र ऐसा परिवार है जो अलग अलग दलों से अलग अलग परिवार के लोग जाते हैं और विचारधारा का कोई वहाँ महत्व नहीं है। वहाँ तो केवल हमें सत्ता चाहिए, हमें विधायक या सांसद बनना है। लेकिन ग्वालियर में ही एक परिवार मैंने तलाशा। ग्वालियर महल के जस्ट पीछे एक ललितपुर कॉलोनी है, वहाँ गजराज सिंह सिकरवार जी रहते हैं। गजराज सिंह सिकरवार जी वैसे तो मुरैना को बिलोंग करते हैं, लेकिन उन्होंने छात्र राजनीति ग्वालियर से की।
वे खांटी समाजवादी नेता रहे और बड़ा बड़ा ज़बरदस्त नाम था उनका 1970 के दशक में इनका गजराज सिंह जी का। वो 1990 में पहली बार जनता दल से चुनकर आए। मैं मध्य प्रदेश विधानसभा में उनसे मिला, विधानसभा में लगातार हमारी उनसे चर्चा होती रही। फिर मैंने देखा कि उनका बेटा जो सत्यपाल सिंह सिकरवार है, वो उसी सीट सर भारतीय जनता पार्टी से चुनकर आए। तो मैंने देखा कि अब यहाँ विचारधारा का, इस परिवार का विचारधारा से अब कोई लेना देना नहीं है। लेकिन अभी कुछ दिनों पहले जो उपचुनाव हुए मध्य प्रदेश में, वहाँ लश्कर पूर्व से उनका एक दूसरा बेटा सतीश सिंह सिकरवार वो कांग्रेस की टिकट से चुनकर आया। तो ये शायद मध्य प्रदेश में पहली बार या पहला परिवार होगा जिसके एक ही परिवार के सदस्य जो एक ही छत के नीचे रहते हैं और तीन अलग अलग विचारधारा के दलों से चुनाव जीतकर मध्य प्रदेश विधानसभा आए हैं। इसलिए मैंने इसको अपनी खबर में लिया है कि यह भी एक बड़ी चौंकाने वाली बात है कि अब राजनीति में विचारधारा का कोई महत्व नहीं है, हमें सिर्फ विधायक और सांसद बनना है, हमें केवल पद पर रहना है और हम ताकत उसी से मिलती है। यदि आप सदन में हैं, किसी भी सदन के मेंबर, तो निश्चित तौर पर पूरे परिवार ताकतवर रहता है और गजराज सिंह जी का पूरा परिवार इस समय ताकतवर है। तीन तीन व्यक्ति परिवार के, एक ही परिवार के तीन सदस्य अलग अलग दलों से मध्य प्रदेश विधानसभा पहुँचने वाले हैं, पहुँचे हैं।
कहू कहू नृप हो हमें कहानी।
हमें कहा नहीं।
अच्छा सर, एक छोटा सा इसमें और आपसे चाह रहा हूँ, ये चुनाव आते हैं तब तीनों के बीच में किस तरह का सामंजस्य देखने को मिलता है, टकराहट देखने को मिलती है?
जी हाँ, देखिए, ये लोग बेशक कुछ भी कहें कि अभी जो उपचुनाव हुए थे, गजराज सिंह जी और सतपाल भारतीय जनता पार्टी में थे, सतीश सिंह ने भारतीय जनता पार्टी छोड़कर कांग्रेस की सदस्यता ली थी। लेकिन जब चुनाव हुए तो भारतीय जनता पार्टी को पता चला कि गजराज सिंह जी भी काम कर रहे हैं और सतीश सत्यपाल भी काम कर रहे हैं, तो भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव परिणाम आने के तत्काल बाद गजराज सिंह जी और उन दोनों को ही पार्टी से बाहर किया, निलंबित किया। गजराज सिंह जी का भी मुझे कंफर्म नहीं है, शायद उनको नहीं किया, लेकिन सतपाल को पार्टी से बाहर कर दिया, नीटू जिसको बोलते हैं, जो विधायक भी रहे हैं।
नीटू।
तो मेरा ये कहना है कि वो कुछ भी कर ले पार्टी, वो परिवार एकजुट है, एक छत के नीचे है और बहुत मैं जानता हूँ उस परिवार को, बड़ा संस्कारित परिवार है कई मामलों में तो, लेकिन वो परिवार कहीं अलग अलग नहीं है इसके इसके कारण से। उनके एक भाई और है विंदा सिंह जी, वो समाज वो बहुजन समाज पार्टी से भी चुनाव लड़ चुके हैं।
जी। जी जी।
उन्होंने डॉक्टर गोविंद सिंह को विधानसभा में हराया था वहाँ, हालांकि खुद भी हारे थे और भारतीय जनता पार्टी जीती मुरैना से।
जी। जी।
लेकिन आप देखिए, एक परिवार है, भाई भारतीय जनता पार्टी में, एक बेटा बीजेपी में, पिताजी जनता दल में, दूसरा बेटा कांग्रेस में, और एक ही छत के नीचे रहते हैं और परिवार भी एकजुट है। तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है ये,
चलिए, यहाँ पे तो ऐसा लग रहा है कि और कोई पार्टी मध्य प्रदेश में अगर आती है तो इनके परिवार से किसी और सदस्य को भी
क्योंकि अब तो तीसरी पीढ़ी आ गई है परिवार में, तो निश्चित तौर पे वो आएगी।
चलिए, एक बहुत ही महत्वपूर्ण हेडिंग यहाँ पे दी है प्रशासनिक गलियारों में सब चर्चा का बेहद विषय है और सर वो है महिला आईएएस का किसने किया शिकार।
देखिए, ये बहुत चर्चा का विषय है मध्य प्रदेश में और आपने देखा होगा कि कल्पना श्रीवास्तव जी एक अच्छी आईएएस महिला मानी जाती हैं मध्य प्रदेश की। मैंने देखा उनको महिला बाल विकास में कमिश्नर के रूप में उन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया था और माया सिंह जी किसी भी कीमत में छोड़ने को तैयार नहीं थी। नए नवाचार करने के मामले में इनका नाम है। लेकिन पिछले दिनों मध्य प्रदेश में जो प्याज खरीदी घोटाला हुआ है, उस घोटाले की आँच तमाम सारी मीडिया में भी चल रही है, जाँच जाँच भी उन्होंने कल्पना जी ने खुद जाँच बिठाई है उसकी। और जो कमिश्नर हैं उन्हें और कल्पना जी को एक साथ हटाया तो सब लोग चौंक गए कि आखिर जिस महिला ने इस मामले को पकड़ा, जिस महिला ने इसकी जाँच के आदेश दिए, उन्हें क्यों हटाया। तो मैंने आशुतोष जी जब इसका पता लगाया तो मुझे ये बताया गया है कि दरअसल मुख्यमंत्री जी को भी बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं थी। उन्हें बस इतना बताया गया सीएम को आपको कि देखिए एक प्रमुख सचिव स्तर की महिला और वो मगर मुख्यमंत्री को बताए पूरी ईओडब्ल्यू को जाँच दे रही हैं, वो पूरे पेपर दे रही हैं, इस तरह का मुख्यमंत्री को ब्रीफ करके और ये सारा का सारा षड्यंत्र रचा गया है कल्पना जी के खिलाफ। मुझे लगता है कि जब मुख्यमंत्री जी को इस बात की जानकारी लगी, क्योंकि जो पहला आदेश निकला था उसमें कल्पना जी को कोई काम नहीं दिया गया था, लेकिन जब दूसरा आदेश निकला है बेशक उनको लूप लाइन दिया गया है, पर प्रमुख सचिव एक विभाग का बना दिया गया है उनको। मुझे लगता है कि आने वाले समय में ये सारी जो गलतफहमियां उनको लेकर पैदा की गई हैं वो दूर होंगी। मैं व्यक्तिगत तौर पर मानता हूं कि कल्पना श्रीवास्तव जी एक बड़ी योग्य और सक्षम आईएएस अधिकारी हैं, वे जहां भी रही हैं उन्होंने अपनी छाप छोड़ी है।
जी बिल्कुल, इसका मतलब सर कहीं ना कहीं जो प्रशासनिक तंत्र में भी शौर मात का खेल चल रहा है, एक दूसरे की कहीं ना कहीं सीआर बिगाड़ने की यहाँ पे कोशिश की जाती रही।
चल नहीं रहा, ये तो लगातार चलता रहा है। पहले ये होता था कि पहले उड़िया होते थे, बिहारी होते थे, आ, मतलब इस तरह का चलता था कि बिहार कैडर के अधिकारी जितने बिहार से आते थे, या गुटबाजी चलती रही है। मध्य प्रदेश में आईएएस अधिकारी हों या आईपीएस हों, वो एक दूसरे को मात देते रहे हैं। लेकिन अभी इस समय जो हो रहा है वो हमें राज्यवार तो नहीं है, लेकिन यहाँ गुटबाजी तो निश्चित तौर पे है और आने वाला समय ये तय करेगा कि ये इसका जो परिणाम है हमें भुगतना जरूर पड़ेंगे मध्य प्रदेश को। अभी माहौल कुछ मुझे लगता है कुछ ज़्यादा ही विषाक्त हो गया है।
तो गया। दो हज़ार तेरह बैच पर मेहरबान सरकार, ये बहुत महत्वपूर्ण हेडिंग आपने दी है सर, क्या बात है, किस तरह की मेहरबानी हो रही है?
दरअसल क्या होता है कि जो आईएएस में चयन होता है, चाहे वो सीधी भर्ती का हो या प्रमोटी आईएएस हो, उसकी इच्छा होती है कि एक बार जिले की कलेक्ट्री मिलना चाहिए। अभी 2010 और 11 के अधिकारी कलेक्टर बनने की प्रतीक्षा में थे, लेकिन हमने देखा कि 2013 के अधिकांश अधिकारी वो कलेक्ट्री पा चुके हैं। करीब 19 के लगभग अधिकारियों को कलेक्ट्री मिल चुकी है, लेकिन 10 और 11 के अधिकारी आज भी वो हैं। तो कहीं ना कहीं उनके अंदर फ्रस्ट्रेशन आता है। तो मैंने सरकार का ध्यान अपने इस कॉलम के जरिए खींचने की कोशिश की है कि आखिर ऐसा क्या है कि 2013 के अधिकारियों पर सरकार मेहरबान रहती है और उसके पीछे दो साल पीछे जो बैच है उनके लोगों को अभी भी प्रतीक्षा करनी पड़ रही है। मुझे उम्मीद है कि मेरे खबर आने के बाद और सरकार के संज्ञान में आने के बाद वो जो अधिकारी फ्रस्ट्रेशन में हैं उनकी योग्यता का भी लाभ सरकार लेगी और उन्हें भी कलेक्टर बनाएगी।
और अंत में सर आपने बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर ध्यान आकर्षण कराया है कि मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगू भाई पटेल वो निजी विश्वविद्यालयों के कार्यक्रम में जा रहे हैं, लेकिन हाल ही में आप कह रहे हैं कि उसमें एक निजी विश्वविद्यालय के जिस कार्यक्रम में गए थे वहाँ पे आयकर का छापा पड़ गया।
देखिए, इस इस इसे इस कॉलम के ज़रिए मैं कुछ बहुत महत्वपूर्ण और बड़ा गंभीर विषय को उठाना चाहता हूँ। मध्य प्रदेश में राज्यपाल के पास जो सरकारी जो मतलब शासकीय विश्वविद्यालय हैं उनमें बहुत सारा काम करने की आवश्यकता है। वहाँ बहुत सारी विसंगतियाँ हैं। राज्यपाल को उन तमाम सारे विश्वविद्यालयों में खुद जाना चाहिए, दौरे करना चाहिए, लोगों की समस्याओं को सुनना चाहिए और वहाँ जो कमी है उन्हें पूरा करना चाहिए। लेकिन मैं ये लगातार देख रहा हूँ कि अभी तक जितने राज्यपाल मध्य प्रदेश में आए वो अवॉइड करते थे कि हम निजी विश्वविद्यालय के कार्यक्रमों में नहीं जाएंगे, और जाएंगे भी तो केवल उनकी एक, एक केवल एक एकेडमिक चीज़ों पे हम ध्यान देंगे। लेकिन हमारे जो नए राज्यपाल महोदय हैं, उनके जो भी सलाहकार हों या जो भी उनको अप्रोच करने वाले हों, मैं देख रहा हूं कि वो लगातार निजी विश्वविद्यालय पे जाकर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। पिछले दिनों इंदौर में वो एक निजी विश्वविद्यालय के कार्यक्रम में पहुंचे और आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तब वो इंदौर में एक दूसरे विश्वविद्यालय के कार्यक्रम में भी शामिल हैं। तो आशुतोष जी, क्या सरकारी जो विश्वविद्यालय हैं, जो जो शास, मतलब शास्त्रीय जिन जो उनके अधीन आते हैं राज्यपाल के, उन्हें छोड़कर आप उन निजी विश्वविद्यालयों पर फोकस क्यों कर रहे हैं? एक बात तो यह है कि जो निजी विश्वविद्यालय जितने भी मध्य प्रदेश में हैं वो या तो किसी बिल्डर के हैं, व्यवसायी के हैं या नेता के हैं, और वो चाहते हैं कि राज्यपाल को बुलाकर वो अपनी पूरे संस्थान की मार्केटिंग कर लें। तो ये इन सब चीज़ों को महामहिम राज्यपाल संवैधानिक पद पर बैठे हैं, उन्हें बचना चाहिए, ऐसा मेरा व्यक्तिगत सोच है। मैं इसमें किसी तरह का कोई आरोप नहीं लगा रहा हूं, लेकिन एक घटना जरूर बताना चाहूँगा कि भोपाल में एक बड़ा विश्वविद्यालय बना था और उस विश्वविद्यालय को अपने राष्ट्रीय स्तर पर भी छवि चमकानी थी, तो उन्होंने राष्ट्रपति को आमंत्रित किया अपने कार्यक्रम में। और राष्ट्रपति राष्ट्रपति जब आई यहाँ पर तो बाकायदा आईबी की एक रिपोर्ट थी कि उस समय जब महिला राष्ट्रपति थी पाटिल, तो प्रतिभा पाटिल, तो उनके परिवार के लोगों को एक बहुत मोटी राशि दी गई और उस राशि के माध्यम से कुछ बीच में दलाल लोग यहाँ उनको आमंत्रित करके लाए थे।
प्रतिभा पाटिल,
आज भी यदि मध्य प्रदेश गृह विभाग की रिपोर्ट को आप देख लें, वहाँ बाकायदा इसकी जांच हुई है, उसकी खबरें भी छपी हैं कुछ उस समय। तो मेरा ये कहना है कि संवैधानिक पद पर बैठे हुए लोगों का बहुत सम्मान होता है, चाहे वो राष्ट्रपति हो या राज्यपाल हो। हमारे मध्य प्रदेश के राज्यपाल को भी मैं विनम्र प्रार्थना करता हूं कि आप जाइए, एकेडमिक चीज बहुत अच्छी चीज़ है कि आप शैक्षणिक चीज़ों पर ध्यान दीजिए, फोकस कीजिए, लेकिन आपकी पहली प्राथमिकता मध्य प्रदेश की जो शासकीय विश्वविद्यालय हैं, जो शासन द्वारा संचालित हैं, जो आपके सीधे अधीन में आते हैं, आपके अंडर में आते हैं, आप उन पर फोकस कीजिए, क्योंकि आपके निजी विश्वविद्यालय में जाने से उन संस्थानों को तो मार्केटिंग मिल ही रही है, लेकिन क्या होता है कि एक आरोप भी तमाम लगते हैं, तमाम सारी उंगलियां भी उठती हैं। तो हम नहीं चाहते कि हमारे संवैधानिक पद पर बैठे राज्यपाल के ऊपर उंगलियां उठाएं। लेकिन एक बड़ा बड़ा आश्चर्यजनक हुआ जिसको लोग बड़ी चुटकी लेकर सुना रहे हैं इंदौर में कि राज्यपाल ने पिछले दिनों जिस विश्वविद्यालय में जाकर कार्यक्रम किया और उस विश्वविद्यालय ने काफ़ी प्रचार भी किया अपना, उस राज्यपाल के लौटते ही तीसरे या चौथे दिन उसके ऊपर आयकर का छापा पड़ गया और वो तमाम सारी परेशानियों से जूझ रहा है। तो दूसरे विश्वविद्यालय में जब राज्यपाल गए हैं तो उसको भी लोग इसी तरह से चढ़ा रहे हैं या उन पर कमेंट कर रहे हैं। भगवान ना करे किसी पर इस तरह का कोई आयकर की कार्रवाई हो और हो भी तो नियम अनुसार हो, जो भी है। लेकिन मेरा सिर्फ़ इतना कहना है कि राज्यपाल जैसे पद पर बैठे हुए व्यक्ति को गरिमा का ध्यान रखना चाहिए।
इसमें और एक एडिशन कर दीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपने उठाया सर कि तमाम जो राजनेता, राज्यपाल जी के अलावा भी जो राजनेता हैं, वो जब अक्सर देखने में आता है कि बड़े बड़े जो संस्थानों में वो चले जाते हैं फीता काटने या उनके किसी कार्यक्रम में शिरकत करने, तो क्या उनके पास कोई ऐसा तंत्र नहीं है जो कम से कम ये बता सके कि भाई ये, ये कहीं ना कहीं इनके जो कार्यक्रम है, क्रियाकलाप हैं, वो अंडर स्कैनर हैं, या उस हद तक नहीं है कि ट्रांसपेरेंसी उसमें बढ़ती जा सकती है, कल को हो सकता है किसी एजेंसी उसमें छापा मारे, या बहुत सारी बातें तो आसपास के लोगों को पता रहती है, जो घोषित तौर पे सबको पता रहता है कि कौन कितना काले काले कारोबारी है, उसके बावजूद भी उसके यहाँ पर कई नेता जो है फोटो खिंचाते नजर आते हैं।
देखिए आशुतोष जी, ये जनता भी समझ चुकी है। दो तरह की चीज़ें हैं इसमें। एक नेता मंत्री मुख्यमंत्री जा रहे हैं और एक राष्ट्रपति और राज्यपाल जा रहे हैं। देखो, सबको पता है कि इस, इस नेता को चुनाव लड़ना है, कल वोट चाहिए, उसको सरकार चलाने के लिए तमाम सारे संसाधनों की ज़रूरत होती है। लेकिन राज्यपाल जो व्यक्ति है ना उसको वोट की ज़रूरत है ना उसको चुनाव लड़ना है। तो मतलब जनता, यदि मुख्यमंत्री और मंत्री जाते हैं तो जनता उतना मतलब गौर नहीं करती है और ना ही उस संस्थान को उतना उसकी मार्केटिंग हो पाती है। क्योंकि मान लो वही मुख्यमंत्री आए हैं तो निश्चित तौर पर इसने अपने प्रभाव का उपयोग करके बुलाया होगा और इसके इसके बदले में कल जब चुनाव होंगे तो मुख्यमंत्री की जो भी पार्टी होगी वो उसको सपोर्ट करेगा या उसको फाइनेंस मदद करेगा। लेकिन राज्यपाल या राष्ट्रपति, ना तो इनको चुनाव लड़ना है, ना इनकी कोई राजनीतिक पार्टी है, ना इनको कोई किसी प्रकार का लालच है, फिर वो लोग क्यों इनकी मार्केटिंग के बीच में पड़ते हैं? भाई इतना सा सवाल है मेरा कि उनको कम से कम इन सब चीज़ों से दूर रहना चाहिए। यदि वो जा भी रहे हैं तो ये देख लें कि जो ट्रस्ट उस संस्थान को चला रहा है, उस ट्रस्ट में बैठे हुए लोगों का लोग कौन है, क्या है, उनके व्यवसाय क्या हैं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि राज्यपाल का फोटो खींचने के खींच कर या राज्यपाल को वहां बिठाकर उसका कोई दुरुपयोग होगा। इन तमाम सारी चीज़ों पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है।
बहुत ज़रूरी है। चलिए आज के इस एपिसोड में इतना ही। सुनी सुनाई के अगले एपिसोड में एक बार फिर हम हाजिर होंगे रविंद्र जैन सर के साथ में और तमाम पर्दे के पीछे छुपे खबरों को आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो इसे जरूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नमस्कार।
नमस्कार।